दोस्तों, ज़िंदगी हर किसी को दूसरा, तीसरा, चौथा मौका देती रहती है। ज़रूरत सिर्फ इतनी होती है कि मौका मिलते ही आप काम करो। मतलब अगर आपने काम करना छोड़ दिया तो फिर दिक्कत होगी, मौके आपको मिलते रहेंगे। ठीक वैसा ही कुछ हो रहा है mediatek के साथ। mediatek आपको पता होगा कि एक बहुत ही पॉपुलर कंपनी तो नहीं कहूँगा, पर एक ठीक ठाक सी कंपनी जो CPUs तो बहुत अच्छे बनाती है, पर इतने अच्छे नहीं होते कि वो कंपटीशन के साथ कुछ कम्पीट कर पाएँ। तो वो बहुत ही कम प्राइस में सस्ते दामों पे आने वाले फ़ोन्स में आ जाती है। फिर एक तरह से सेकेंड टीयर SoC हो जाती है। फिर वो उनका जो बेस्ट SoC भी होगा वो भी सेकेंड टीयर फ़ोन्स में ही आता है, कभी फ्लैगशिप में नहीं आता है। तो आज बात करेंगे mediatek को मिले हुए दूसरे मौके की। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चंद्रेश, आप देख रहे हैं geek acharya और आज बात करेंगे mediatek dimensity 1000 की। दोस्तों, अगर आपने नोटिस किया हो तो G90T का बहुत ही ज़्यादा हाइप हुआ था। अभी रिसेंटली mediatek ने अपना गेमिंग प्रोसेसर्स पे, गेमिंग के लिए स्पेसिफिकली डिज़ाइन करके प्रोसेसर ट्राई करा था, अपना हाथ आजमाया था गेमिंग में। तो mediatek की G90 series थी, वहाँ पे G90, G90T दो प्रोसेसर्स उन्होंने लॉन्च किए थे। G90T जो कि आपके Redmi Note 8 Pro में है, काफ़ी सही ठीक ठाक सा प्रोसेसर है, गेमिंग के लिए भी ठीक ठाक ही है और कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस के लिए ही बेसिकली फोकस कर रहा था mediatek वहाँ पे। अब जो dimensity SoC है, dimensity 1000 SoC जो आने वाला है mediatek का, वहाँ पे mediatek 5G में अपना हाथ आजमा रहा है। तो अभी क्या हो रहा है कि snapdragon 855 तक, क्वालकॉम के snapdragon 855 तक जो भी SoC से जहाँ पे फ़ोन्स में 5G implement करना होता था, वहाँ पे मॉडम को अलग से लगाना होता था। जनरली आपके SoC के अंदर मॉडम लगा होता है, तो उससे क्या होता है कि आप एक तो पहला पावर सेविंग बहुत अच्छा ठीक ठाक हो जाती है क्योंकि मॉडम आपके SoC के अंदर ही लगा हुआ है। दूसरा, आपको लेटेंसी, लैग और बेसिकली डेटा कनेक्शन की स्पीड काफ़ी अच्छी रहती है। तो 5G के जो पहले 5G implementation जो अभी 855 के साथ किया जा रहा था, उसमें ये एक कमी थी कि SoC के बाहर आपको मॉडम लगाना पड़ रहा था, जिसकी वजह से पावर कंजम्पशन बढ़ जा रहा था डिवाइस का और ओवरऑल परफॉर्मेंस थोड़ा कम हो जा रहा था। तो dimensity 1000 के साथ mediatek एक ऐसी SoC launch करने वाला है जिसमें इस तरह ये जो मॉडम है उसको फिर से SoC के अंदर ही रखा जाएगा, जिससे थ्रूपुट जो है, जो 5G का थ्रूपुट है वो काफ़ी अच्छा होना चाहिए। अब यहाँ पे बात करते हैं अगर SoC की, तो ये SoC basically compete Snapdragon से, क्वालकॉम की स्नैपड्रैगन सीरीज से कर ही नहीं रही है, क्योंकि mediatek कभी नहीं करता है वहाँ पे कम्पीट। बेसिकली इसका परफॉर्मेंस जो है वो snapdragon 855 के कहीं आसपास होना चाहिए, उससे थोड़ा ऊपर ही होगा, उसके आसपास ही होगा। और जो इसमें ग्राफिक्स स्कोर यूज़ की गई वो बेसिकली इसके जो अपना Huawei की Kirin 990 आने वाला है उससे बेहतर होगी, पर सैमसंग के Exynos 990 से थोड़ी सी कम होगी। तो क्योंकि बेसिकली सैमसंग के Exynos 990 और आपके dimensity 1000 दोनों में एक ही तरह का ग्राफिक प्रोसेसर यूज़ किया जा रहा है, बस नंबर ऑफ कोर्स dimensity में 9 है और सैमसंग के Exynos 990 में 11 होगी। तो बेसिकली सैमसंग के Exynos 990 इसके कंपैरिजन में, mediatek के कंपैरिजन में बेहतर परफॉर्म करेगा जहाँ तक ग्राफिक्स की बात होती है। तीसरी बात जो इंपॉर्टेंट है इस पर्टिकुलर SoC के साथ वो ये कि ये 7 nm के प्रोसेस पे तैयार की गई है, मतलब 7 नैनोमीटर के प्रोसेस पे तैयार की गई है, जिसका सीधा सीधा मतलब ये है कि आपको ज़्यादा अच्छी पावर एफिशिएंसी देखने को मिल सकती है, ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिल सकता है, क्योंकि जैसे जैसे आप डाई का साइज़ कम करते जाते हैं, जैसे जैसे आप प्रोसेस का साइज़ कम करते जाते हैं, वैसे वैसे आपके CPUs के अंदर से, आपके SoCs के अंदर से एफिशिएंसी बढ़ती जाती है। तो dimensity 1000 काफ़ी एक्साइटिंग SoC है। बेसिकली ये दूसरा या तीसरा मौका है mediatek के लिए वापस से मार्केट क्लेम करने का। परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा होने वाला है, snapdragon 855 के पार पे होने वाला है। और एक्साइटमेंट इस बात के लिए क्योंकि mediatek की जो मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि जो mediatek की बेस्ट SoCs होती हैं वो भी बेस्ट फ़ोन्स में नहीं आती, वो सेकंड टियर फ़ोन्स में आती हैं। तो आपको सस्ते में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस, बहुत अच्छा पैकेज मिलने वाला है। तो बस इस साल में आप तैयार रहिए ऐसे फ़ोन्स के लिए, just keep an eye on the ऐसे फ़ोन, मतलब अपनी आंखें कान खोल के रखिए कि ऐसे फ़ोन कौन से आ रहे हैं जिनमें dimensity 1000 यूज़ होने वाली है, क्योंकि ये एक बहुत ही अच्छी चिपसेट होने वाला है जो कि बहुत ही सस्ते दामों में, अगर मैं mediatek का ट्रैक रिकॉर्ड देखूं तो बहुत ही सस्ते दामों में आपको मिल जाएगा। और ये था मेरे साइड से dimensity 1000 के बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, कमेंट्स करके मुझे बताइए कि क्या आपको कौन सा पर्टिकुलर SoC पसंद है। आपको Huawei की किरीन प्रोसेसर्स पसंद है, सैमसंग का एक्सिनोस प्रोसेसर पसंद है, mediatek के प्रोसेसर पसंद है, या फिर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन, क्योंकि उसमें वहाँ पे कोई दिमाग नहीं लगाना होता, जो भी वो बना रहे होंगे उनका जो बेस्ट प्रोसेसर होगा वो ऑब्वियसली इंडस्ट्री लीडिंग होगा। तो ये मुझे कमेंट करके आप बता सकते हैं, कमेंट्स में आप मुझे कोई शिकायत या सुझाव हो वो भी बता सकते हैं। Subscribe करिए चैनल को और बेल आइकन दबाइए ताकि नेक्स्ट वीडियो अपलोड करते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। And thank you very much for watching this video. नमस्कार, आपका दिन शुभ हो।
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming.